नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। पहली बार नहीं है जब पती ने उसकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल की है। वो पहले भी इस तरह की हरकत कर चुका है। खबर के मताबिक शादी के बाद से ही दोनों पती पतनी के बीच विवाद चल रहा था। जिसकी वज़े से वो साल 2019 से ही अपने माईके में रह रही थी। महिला का आरोप है कि उसके पती ने पहले भी उसकी फोटो फेस्बुक पर वाइरल कर दी थी। पेडिता ने पुलिस में शिकायत भी की लेकिन कोई सुनवाई नहीं ही। वहीं कुछ दिन पहले दोनों के बीच समझोता हो गया जिसके बाद महिला अपने पती के साथ ससुराल चली लेकिन उसके पती ने उसके साथ बद सलूकी और मारपीट शुरू कर दी। इतना ही नहीं उसे घर से भी निकाल दिया था। पेडित पत्नी का कहना है कि अब पती ने उसे कॉल गल बता कर उसकी फुटो पॉन साइट्स पर वाइरल कर दी। इससे उसकी बहुत बदनामी हो रही है। बदादे परेशान महिला ने मुंडाली थाने में अपने पती के खिलाब शिकायत दर्ज कराते हुए सक्त कारवाई की मांकिया। ये घटना बहुत ही हैरान कर देने वाली। महिला की शिकायत के बाद पॉलिस ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए जांच शुरू कर द नहीं तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ।